Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स यहाँ पर हम डिस्कस करने हैं करने वाले हैं UPSSSC PET का जो एग्ज़ाम है वो 19 अगस्त को है। ऐसा आपने जो है इस समय फेसबुक पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, वो आप जो है आप अभी तक जो है वो देख गए होंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम इसकी एग्ज़ाम के बारे में बात करेंगे और जो कोई भी न्यूज़ है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे जो 19 अगस्त को न्यूज़ इसके बारे में बताया जा रहा है कि 19 अगस्त को जो है UPSSSC PET का एग्ज़ाम जो है ये इसका डेट निर्धारित निर्धारित कर दिया गया है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर बताना चाहेंगे कि जब आप ऑफिशियल वेबसाइट जो U P S S C dot N I C dot in होता है वहाँ पर जाएंगे तो ये जो है अभी कोई ऐसा नोटिस नहीं मिलेगा जहाँ पे जो है वो एग्ज़ाम के बारे में बताया गया है। लेकिन यहाँ पे जो है वो न्यूज़पेपर जैसे जो आप फेसबुक पे देखे होंगे जो वायरल हो रहा था वो दरअसल एक शुक्ला करके कोई जर्नलिस्ट थे, उनके द्वारा जो है वो पोस्ट किया गया था और पोस्ट करने के कुछ देर बाद ही जो है उसको डिलीट कर दिया गया। तो वहाँ पर जो है लगा कि जो है वो फेक न्यूज़ है, तो नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो फेक न्यूज़ नहीं है। यहाँ पर जो है वो अमर उजाला न्यूज़पेपर भी जो है वो कवर किया। इसके साथ साथ जो भारत का सबसे बड़ा न्यूज़पेपर है दैनिक जागरण, वो भी इस एग्ज़ाम के बारे में कवर किया है कि ये एग्ज़ाम जो है 19 अगस्त को ही होगा। तो यहाँ पर देखेंगे क्योंकि अमर उजाला का ये है कि अमर उजाला जो है वो UPSSSC से रिलेटिव, खास करके यदि हम लेखपाल की बात करें तो लगभग बहुत दिनों से जो है ये फर्जी खबर या फिर जो कुछ भी हो गलत खबर जो है ये पब्लिक पब्लिकेशन जो है वो कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो है दैनिक जागरण दैनिक जागरण जो न्यूज़पेपर है उन्होंने उसने भी जो है वो इस एग्ज़ाम को लेकर कवर किया है। तो यहाँ पर नॉर्मल सी बात है कि ये जो है वो सही होगा, गलत किसी भी प्रकार का नहीं होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर कुछ बातों के बारे में जानेंगे। यहाँ पर देखेंगे कि सबसे पहला कि जो आपका एग्ज़ाम है 19 अगस्त को है, लगभग एक महीने से कुछ ज़्यादा जो है वो आपके पास टाइम है। दूसरा जो है वो एग्ज़ाम कहाँ होगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और तीसरा ये है कि जैसे जो 19 अगस्त को एग्ज़ाम हो रहा है तो अगस्त में जो है बहुत सारे एग्ज़ाम हो रहे हैं। जैसे यदि हम खास करके बात करें तो ग्रेजुएशन के, क्योंकि इसमें जो है सबसे ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो होते हैं, तो ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम जो है वो चल रहा है। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन का भी एग्ज़ाम है। इसके अलावा भी बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम जो हैं वो कराए जा रहे हैं, या फिर डिग्री कॉलेज के बीएड बीटीसी या फिर जो कोई भी एग्ज़ाम हो वो एग्ज़ाम कराए जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। फिर आगे है कि नॉर्मलाइजेशन के बारे में डिस्कस करेंगे कि नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं होगा। और यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर के बारे में भी बात करेंगे कि आपका एग्ज़ाम सेंटर जो है वो कहाँ होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो के लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम ये जो है आपका अमर उजाला है और आज जो है दो जुलाई है और दो जुलाई को आठ बज के दस मिनट पे जो है ये न्यूज़ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि पीईटी की लिखित परीक्षा जो है उन्नीस अगस्त को होगी और जो है बीस लाख तिहत्तर हज़ार परीक्षा जो स्टूडेंट है उनका जो है फाइनल जो है वो फॉर्म भरा चुका है और वो परीक्षा में शामिल होंगे, जाएँ या फिर ना जाएँ वो उनकी बात है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये जो अमर उजाला न्यूज़पेपर में इन्होंने कवर किया जिस तरीके से, ऐसा लगा कि ये न्यूज़पेपर जो है वो बिल्कुल सही है या फिर गलत है, वो आप जो है अपने से खुद भी डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि ऑफिशियल कोई लेटर जो है वो नहीं मिला है। लेकिन यदि दैनिक जागरण न्यूज़पेपर जो है वो इतने बड़े एग्जाम को जो है कवर करता है तो बिल्कुल इसमें किसी भी प्रकार का फेक न्यूज़ नहीं होगा। तो यहाँ पे जो है इन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने शुक्रवार को भर्ती चयन आयोगों के अध्यक्षों के साथ बैठक की। UPSSSC ने जो है ये प्रस्ताव जो है मंजूरी दे दी है। फिर आगे थोड़ा सा देखेंगे, यहाँ पर जो है यहाँ पर वहीं बताया गया कि चुनाव से पहले बेरोजगार युवाओं को सरकारी नौकरी देने का मुहिम तेज किया जा रहा है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC 19 अगस्त को जो है वो परीक्षा कराने का फैसला लिया है। और फिर यहाँ पर जो दिया है यहाँ पर कि मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने शुक्रवार को भर्ती व चयन आयोगों के अध्यक्षों के साथ बैठक की, जिसमें UPSSSC ने प्रस्ताव को मंजूरी दे दी कि परीक्षा जो है वो 19 अगस्त को कराया जाएगा। अर्थात आज जो है ये बैठक थी और इसमें निर्णय लिया गया कि 19 अगस्त को जो है वो परीक्षा कराया जाएगा। फिर आगे देखते हैं क्या दिया है कि आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने जो है बताया कि पीईटी की लिखित परीक्षा प्रदेश के समस्त जिलों में होगी। बड़ी संख्या में आवेदन होने की वजह से परीक्षा दो पालियों में होगी। तो यहाँ पे जैसे ही परीक्षा दो पालियों में होगी तो हम आपको नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात किए थे, तो जैसे ही एक से अधिक पाली में परीक्षा होता है तो नॉर्मलाइजेशन होगा। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को नॉर्मलाइजेशन से लाभ भी मिलता है, बहुत सारे लोगों का जो है नॉर्मलाइजेशन से काफ़ी ज़्यादा घाटा भी होता है, नंबर कम हो जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बताना चाहूँगा कि यदि परीक्षा एक से अधिक पाली में हो रही है तो नॉर्मलाइजेशन बिल्कुल होगा ही होगा। लेकिन यहाँ पर जो है आपको बता दिया है एग्जामिनेशन सेंटर कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट में ही रहेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है कि आपका एग्जाम जो है वो ज़्यादा दूर नहीं होगा, आपके डिस्ट्रिक्ट में ही होगा। और यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन के बारे में भी बात कर दी कि आपका एग्ज़ाम जो है वो दो पालियों में कराया जाएगा। फिर यहाँ पे दिया है कि इसमें बीस लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ चालीस अभ्यर्थी शामिल होंगे। चूँकि परीक्षा में दो पालियों में होने से जो है यहाँ पर देखिए यहाँ पर दे दिया है कि परीक्षा दो पालियों में होगी, इसलिए प्रश्न पत्र के कठिनाई के स्तर को समान के रखते हुए नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू होगी। तो हमने आपको पहले ही बता दिया था कि नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था जो है वो होगी। यहाँ पर जो है इन्होंने कवर भी किया है कि नॉर्मलाइजेशन होगा। यहाँ पर है दिया है कि सौ अंकों की बहुविकल्पी प्रश्न होगा और निगेटिव मार्किंग भी लागू रहेगा और इसमें जो है आपका एक बट्टे चार अंक कटेंगे। आप सिलेबस अभी नहीं देखे हैं तो आप UPSSSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं और या फिर सरकारी रिजल्ट के आप जो है सिलेबस जो साइड होता है, सिलेबस जो नीचे वाला दिया रहता है वहाँ से भी आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर यदि वहाँ से भी नहीं मिलता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर रहेगा, वहाँ से आप हमें मैसेज कर देंगे, हम आपको पूरा कंप्लीट जो है वो सिलेबस हम दे देंगे। फिर यहाँ यही बताया गया कि चौदह अगस्त के बाद लिखित परीक्षा मतलब पूरा के परीक्षा नहीं हो सकता था इस डेट में, इस डेट में, तो ये फाइनल डिसीजन जो लिया गया है वो लिया गया है उन्नीस अगस्त को कि उन्नीस अगस्त को जो है ये आपका परीक्षा जो है वो कराया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है जो न्यूज़ फेसबुक पे वायरल हो रहा था वो इनका हो रहा था चंद्रमणि शुक्ला, जो कि एक जर्नलिस्ट हैं, इन इन्होंने ही बताया था कि इसका परीक्षा जो है उन्नीस अगस्त को होगा, शासन मंजूरी दे दी है और इतने लोगों जो है वो भाग लेंगे और परीक्षा आपके डिस्ट्रिक्ट में ही होगा और जो परीक्षा होगा वो दो पालियों में होगा। फिर कुछ देर बाद जो है ये अपना पोस्ट डिलीट कर देते हैं। तो ऐसे में बहुत सारे लोगों को शक होगा कि ये पोस्ट जो है वो फेक है, लेकिन हमने आपको जो है ऊपर जो है वो अमर उजाला का बात जो है वो रखा और इसके साथ साथ जो है जो दैनिक जागरण न्यूज़पेपर है उसमें भी जो है इसके बारे में कवर किया है। हालांकि हमने दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का स्लाइड जो है हमने इसमें लिया था, लेकिन इसमें नहीं आ पाया। तो आप जो है दैनिक जागरण न्यूज़पेपर जो है आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। UPSSSC PET के बारे में जो है दैनिक जागरण न्यूज़पेपर भी जो है वो कवर किया था। तो फ्रेंड्स ये जो था UPSSSC PET एग्ज़ाम जो है जो वायरल हो रहा था उसका अपडेट था और आप बिल्कुल तैयारियों में लग जाइए और आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके पास जो है तीस प्लस मतलब अर्थात कह सकते हैं कि आपका इधर इसमें जो है एक महीने पूरे और उधर अर्थात आपको चालीस प्लस तीन अर्थात चालीस दिन का ही टारगेट रखिए, आपके पास चालीस दिन जो है पीईटी परीक्षा जो है इसके लिए आपके पास इतने टाइम जो है वो बचे हैं सिलेबस कंप्लीट करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो था अपडेट था और जो कोई भी उस तरीके का न्यूज़ या फिर ऑफिशियल अपडेट आता है या फिर UPSSSC या फिर कोई भी अपडेट आता है तो हम बिल्कुल आपको जो है इस चैनल के माध्यम से शेयर कर देंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you.